Hello dosto, Jyoti's IndianRasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे Makar Sankranti special. Makar Sankranti special है तो सबसे पहले हम तिल और गुड़ के लड्डू बनाना बताएंगे। लड्डू बनाने के लिए तिल ले लिए, बादाम दाना ले लिए, नारियल का बुरादा ले लिए और गुड़ ले लिए और तीनों चीज़ों को हम रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के लिए हमने तावा गरम कर लिए, उसके बाद बादाम दाना डाल देंगे और मीडियम आंच पर हम उसको रोस्ट कर लेंगे। बादाम दाना अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक थाली में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद हम छिलका निकाल लेंगे। अब हम मीडियम आंच पर तिल को भी रोस्ट कर लेंगे। तिल को हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि चिपके नहीं। तिल भी हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इसको एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। अब हम नारियल बुरादा को भी गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे। अब नारियल बुरादा भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है, अब हम इसको भी निकाल लेंगे। अब हम दूसरा बर्तन लेंगे और इसमें गुड़ डाल देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे और पानी बिल्कुल ना डालें और उसको भी मीडियम आंच पर हम चलाते रहेंगे जब तक कि गुड़ अच्छे से पिघले नहीं। गुड़ हमारा अच्छे से पिघल चुका है। इसमें चाशनी नहीं बनाना है। अब सारी चीज़ों को हम डाल देंगे और अच्छे से मिलाकर हम गरम-गरम ही लड्डू बनाएंगे, क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो लड्डू नहीं हमारा बनेगा, इसलिए हम जल्दी-जल्दी काम करेंगे। अब हम गरम-गरम लड्डू बना लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा गरम लगे तो हाथ में तो हल्का सा पानी लगा लीजिएगा और जल्दी-जल्दी बांध लीजिएगा लड्डू को। अब हमारा परफेक्ट लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। देखिए, अब हम तिल के चिक्की बनाएंगे। चिक्की बनाने के लिए हमने आधा कटोरी तिल ले लिए हैं और उसको मीडियम आंच पर हम रोस्ट कर लेंगे। तिल हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम जितना तिल लिए उतना ही हम गुड़ ले लेंगे।
और मीडियम फ्लेम पर गुड़ को हम अच्छे से पिघला लेंगे। गुड़ हमारा अच्छे से पिघल चुका, अब इसमें थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे। चिक्की बनाने के लिए अब हमारा गुड़ तैयार हो चुका। अब इसमें हम तिल डाल देंगे और अच्छे से मेल्ट कर देंगे। और अच्छे से मिलाने के बाद हम एक बटर पेपर लेंगे और इसमें थोड़ा सा घी लगा लेंगे। अब हम बटर पेपर पर निकाल लेंगे और अच्छे से फैला लेंगे। अब हम पतला बेल लेंगे जितना कि पतला हो सके। अब हम पतला बेल लिए हैं। अब इसको गरम-गरम ही शेप में काटेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं। अगर आप गरम-गरम नहीं काटेंगे तो चिक्की जम जाता और बढ़िया से कटेगा नहीं। अब चिक्की हमारा अच्छे से कट गया। अब इसको हम दिखाएंगे दोस्तों। अब इसको सेट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। बहुत ही बढ़िया चिक्की बनकर तैयार हो गया। अब हम चिक्की को तोड़ के दिखाएंगे दोस्तों। बहुत ही खास्ता चिक्की बनकर तैयार हो चुका है। अब हम बादाम के चिक्की बनाएंगे। बादाम को भी मीडियम आंच पर हम रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। हम जितना बादाम लेंगे उतना ही हम गुड़ लेंगे। बादाम को हम अच्छे से रोस्ट कर लिए। अब इसको ठंडा करके छिलका निकाल लेंगे। अब हम गुड़ को पिघलाने के लिए इसमें एक चम्मच पानी डाल देंगे। हम अलग तरीके से बता रहे हैं दोस्तों। और मीडियम आंच पर हम गुड़ को अच्छे से पिघला लेंगे।
अब गुड़ हमारा अच्छे से पिघल चुका। अब इसमें थोड़ा सा हम घी डाल देंगे। घी डालने से स्वाद बहुत ही बढ़िया लगता है दोस्तों। अब हम गुड़ को चेक कर लेंगे दोस्तों। एक कटोरी में पानी लेंगे और उसमें एक बूंद डालेंगे। अगर गुड़ हमारा अच्छे से हार्ड हो जाएगा तो समझिए गुड़ तैयार हो गया। गुड़ हमारा अच्छे से तैयार नहीं हुआ, इसलिए हम थोड़ा देर और पका लेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा चिमड़ापन है। अब थोड़ा देर हो चुका, अब इसको फिर से हम चेक कर लेंगे। अब हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है गुड़। अब हम बादाम डाल के अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा जल्दी जल्दी हाथ चलाएंगे। गुड़ बादाम अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम एक थाली लेंगे और उस पर घी लगा लेंगे। आप बटर पेपर पर भी कर सकते हैं। अब हम हाथ से ही इसको फैला लेंगे और गरम गरम में ही काट लेंगे। फिर कोई भी शेप में आप काट सकते हैं। अगर चिक्की अच्छे से जम जाएगा तो कटेगा नहीं, इसलिए हम गरम गरम ही काट लेंगे। अब चिक्की हमारा बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो चुका है। देखिए, अब इसको तोड़कर भी दिखाएंगे। बहुत ही खास्ता चिक्की बनकर तैयार हो चुका है। अब हम फड़ी का लाई बनाएंगे दोस्तों। कढ़ाई हमने चढ़ा लिए हैं। अब इसमें गुड़ डाल देंगे और गुड़ को मीडियम आंच पर ही हम पिघला लेंगे। गुड़ को बिना पानी के ही पिघलाएंगे दोस्तों और ना घी डालेंगे। अब गुड़ हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम गुड़ को चेक कर लेंगे दोस्तों। एक कटोरी में पानी लेंगे और इसमें थोड़ा सा डाल के देख लेंगे। गुड़ हमारा अच्छे से तैयार हो चुका। अब इसमें फड़ी डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
फड़ी और गुड़ अच्छे से मिल चुका है। अब इसको हम जल्दी जल्दी लड्डू बना लेंगे। और हाथ पर हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और उसको गोल गोल बना लेंगे। आप फड़ी को थाली पर भी फैला के बना सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा गर्म लगे तो हाथ पर पानी फैला लीजिए और जल्दी जल्दी लड्डू बना लीजिए। अब हमारा फड़ी का लाई बनकर तैयार हो चुका है। देखिए बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.